हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए J and K public service commission द्वारा निकली Prosecuting Officer की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, लॉ ग्रेजुएट्स के लिए जे एंड के अर्थात Jammu and Kashmir public service commission द्वारा Prosecuting Officers की वैकेंसीज निकली हुई हैं और बहुत बड़े लेवल पर वैकेंसीज हैं, 120 वैकेंसीज हैं। तो दोस्तों, इसका जो नोटिफिकेशन है आप इसकी official website W W W dot J K P S C dot N I C dot in इस official वेबसाइट पर आपको जाना होगा। उसके बाद इसके कैरियर सेक्शन में जाना होगा, जहां पर जो है आपको देखिए यहां पर अप्लाई करने के लिए आ रहा है। पोस्ट का नाम है Prosecuting Officer in J and K home department और नंबर ऑफ वैकेंसीज है टोटल यहाँ पर 120 और यहाँ से आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों, इन वैकेंसीज में अप्लाई करने के लिए आपको अप्लाई लिंक यहाँ से मिल जाएगा और इस पेज पर पहुँचने का जो लिंक है वो हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा देंगे। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर Jammu and Kashmir public service commission के द्वारा जारी official notification है। तो दोस्तों, यहाँ पर Prosecuting Officer की वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो पोस्ट का नाम है Prosecuting Officer और दोस्तों यहाँ पर जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो है 120 और इन वैकेंसीज के लिए जो पे स्केल है या सैलरी का स्केल कह सकते हैं तो 47,600 से लेकर के 1,51,100 का मीन्स अच्छा पे स्केल यहाँ पर मिलने वाला है। अब बात करें अगर इंपॉर्टेंट डेट्स की, कब से अप्लाई कर पाएंगे और कब तक अप्लाई कर पाएंगे, तो 6 अक्टूबर 2022 से लेकर के आप 5 नवंबर 2022 तक ऑनलाइन फॉर्म इनकी official वेबसाइट से अप्लाई कर पाएंगे। और यदि फॉर्म में कोई गलती हो जाती है तो उसको आप 6 नवंबर 2022 से लेकर के 8 नवंबर 2022 तक फॉर्म एडिट कर पाएंगे, उसे सही कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि एलिजिबिलिटी क्या मांगी गई है। तो आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए बीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से, और यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। लॉ डिग्री आपकी चाहे वो 3 ईयर की लॉ डिग्री हो या फिर 5 ईयर की लॉ डिग्री हो, दोनों लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो देखिए यहाँ पर जो एज लिमिट है मैक्सिमम 40 ईयर्स रखी गई है और 40 ईयर्स से जो अधिक एज के कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर नहीं अप्लाई कर पाएंगे। और जो एज काउंट होगी 1 जनवरी 2022 से काउंट होगी। तो दोस्तों, इसके जो एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं श्रीनगर और जम्मू में ही केवल बनाए जाएंगे और भारत में कहीं भी नहीं बनाए जाएंगे। अब इसके एग्जामिनेशन फ़ीस की अगर बात करें दोस्तों तो जनरल कैटेगरी के लिए वन थाउजेंड रुपीज़ है और जो रिजर्व कैटेगरीज हैं उनके लिए फाइव हंड्रेड है और जो हैंडीकैप्ड पर्सन है उनके लिए पूरी तरह से फ्री है, उनको कोई भी फीस नहीं देनी है। अब एग्ज़ाम स्कीम की बात करें, पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर तीन लेवल पे होगा, प्री, मेंस और इंटरव्यू। प्री आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, मेंस जो है डिस्क्रिप्टिव होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा। तीनों के आधार पर जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनको जॉब करने का चांस मिलेगा। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ पर जो यूनियन टेरिटरी जे एंड के है, मीन्स जम्मू एंड कश्मीर है, केवल वहाँ के स्थायी निवासी जिनके पास वहाँ का निवास प्रमाण पत्र है वही लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अदर स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पर नहीं अप्लाई कर पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।